नमस्ते दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं Amit three mountain YouTube channel. आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप सभी को बतलाऊंगा पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 के बारे में, जिसमें यदि आप अपना पैसा फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा ब्याज भी मिलेगा और आपका पैसा भारत सरकार की तरफ से सुरक्षित रहेगा। दोस्तों, यदि आपने पोस्ट ऑफिस की सेविंग अकाउंट ओपन करवा कर रखी है तो जल्द से जल्द पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में आप भी इन्वेस्ट करके आप भी इसका फ़ायदा ले सकते हैं। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में आपको सभी बैंकों से भी ज़्यादा ब्याज मिल रही है। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस ने एक बहुत ही बड़ा तोहफा आप सभी के लिए लाया है।
दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 के बारे में हम जानेंगे कि यदि आप सभी एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल या पाँच साल के लिए फिक्स्ड करते हैं तो आपको कितना ब्याज मिलता है। तो यदि आप भी फिक्स्ड डिपॉजिट करना चाहते हैं पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में, तो नीचे दिए गए कमेंट्स में आप बताएं कि आप एक साल के लिए, दो साल के लिए या तीन साल या पाँच साल के लिए फिक्स्ड डिपॉजिट करना चाहते हैं और कितना रुपया करना चाहते हैं, तो मैं आपको ब्याज कितना मिलेगा बताऊंगा।
दोस्तों, बैंकों में ज़्यादा ब्याज मिलेगा या पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में, इस बात पर भी हम चर्चा करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों, हम ये भी जानेंगे कि पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में यदि आप फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो क्या आपको इसमें नॉमिनी की फैसिलिटी है या नहीं है। यदि आप ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं, इसका मतलब ये है कि एक शहर के पोस्ट ऑफिस से दूसरे शहर के पोस्ट ऑफिस में यदि आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में आपको फिक्स डिपॉजिट करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, पोस्ट ऑफिस की फिक्स डिपॉजिट स्कीम में आप कितने रुपए तक फिक्स डिपॉजिट कर सकेंगे और अधिक से अधिक फिक्स डिपॉजिट करने पर क्या इसमें टैक्स लगेगा। क्या आप अपने बच्चों के नाम से पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल या पाँच सालों के लिए फिक्स डिपॉजिट कर सकेंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम इन सभी बातों को जानेंगे। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में फिक्स डिपॉजिट का अर्थ है आपको एक अमाउंट फिक्स्ड करना पड़ता है एक समय अवधि के लिए और उसके बाद आपको आपके रुपये के साथ-साथ आपको ब्याज भी दिया जाता है, सीधे आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो दोस्तों, चलिए आज हम जानते हैं पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में यदि आप एक लाख रुपये एक साल के लिए फिक्स डिपॉजिट करते हैं, दो साल के लिए फिक्स डिपॉजिट करते हैं और यदि तीन साल के लिए और पाँच सालों के लिए यदि आप फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो एक लाख रुपये के डिपॉजिट में आपको कितना ब्याज मिलता है।
तो दोस्तों, यदि आप एक लाख रुपया एक साल के लिए पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम 2021 में फिक्स्ड करते हैं तो आपको एक साल के बाद आपको एक लाख पाँच हज़ार छः सौ चौदह रुपये आपके पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट में सीधे सीधे ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। यदि आप दो साल के लिए एक लाख रुपये फिक्स डिपॉजिट करते हैं पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में, तो दोस्तों आपके पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट में एक लाख ग्यारह हज़ार दो सौ उनतीस रुपये सीधे ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। दोस्तों यदि आप तीन साल के लिए पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो एक लाख रुपए में दोस्तों आपको एक लाख सोलह हज़ार आठ सौ तैंतालीस रुपये का फ़ायदा मिल जाता है। दोस्तों यदि आप पाँच साल के लिए फिक्स डिपॉजिट करते हैं पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में, तो दोस्तों पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट में आपको सीधे एक लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये आपको पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। दोस्तों बैंकों में आपको ज़्यादा ब्याज मिलेगा या पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में, तो दोस्तों आप समझ लें पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में आपको सबसे ज़्यादा ब्याज मिल रहा है। सभी बैंकों के ब्याज दरों से सबसे अधिक दर आपको पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में है और साथ ही साथ दोस्तों इस स्कीम में आपको भारत सरकार की सुरक्षा भी मिल जाती है। तो दोस्तों आप पोस्ट ऑफिस की FD scheme में ही इन्वेस्ट करें। आगे हम जानते हैं क्या हम पोस्ट ऑफिस की FD scheme को एक शहर से दूसरे शहर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो जी हाँ दोस्तों, आप पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में यदि आप फिक्स्ड करते हैं, ज़रूरत पड़ने पर आप एक शहर के पोस्ट ऑफिस से दूसरे शहर के पोस्ट ऑफिस में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों आपको पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में नॉमिनी की फैसिलिटी भी मिल जाती है, आप नॉमिनी भी इसमें दे सकते हैं। पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में आपको कम से कम एक हज़ार रुपये जमा कर सकते हैं और अधिक से अधिक जमा करने की कोई भी लिमिट नहीं है। आप अधिक से अधिक पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में जमा कर सकते हैं। और दोस्तों टैक्स की बात करें तो दोस्तों पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में आपको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। आप निश्चिंत होकर पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में डिपॉजिट कर सकते हैं।
पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में फिक्स डिपॉजिट करने के लिए, अकाउंट ओपन करने के लिए दोस्तों आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड ले जाकर आप कोई भी पोस्ट ऑफिस में पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में डिपॉजिट कर सकते हैं। साथ में आप पासपोर्ट साइज की फ़ोटो ले जाना ना भूलेंगे।
दोस्तों पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में आपको बीच में ही पैसा की निकासी करने की सुविधा मिल जाती है। आप छः महीने के बाद भी पैसों को निकाल सकते हैं। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि आप पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 में अपने बच्चों के नाम के साथ भी आप फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं, जो एक बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों पोस्ट ऑफिस की FD scheme 2021 आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छा बड़ा तोहफा लेकर आया है। तो दोस्तों आज की वीडियो आप सभी को कैसी लगी? यदि अच्छी लगी तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करना ना भूलें और इसी तरह के पोस्ट ऑफिस के नए अपडेट्स के लिए आप Amit three mountain YouTube channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें।